अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। JKSSB new recruitment 2024 के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सब इंस्पेक्टर की पोस्टें हैं, गुड अपॉर्चुनिटी निकल कर आ चुकी हैं, एक न्यू नोटिफिकेशन जारी की गई है। 700 प्लस पोस्टों के बारे में एक अपडेट आ चुकी है। एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, कौन से स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, पूरी डिटेल्स हम इस एक ही वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर आपको हर एक बात क्लियर होने वाली है कि क्या आप इसके लिए एलिजिबल हो या नहीं, क्या कुछ डिटेल्स इसके लिए रहने वाली हैं, पे स्केल क्या रहने वाली है, किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसीज रहने वाली हैं, फिजिकल डिटेल्स के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है। अगर आप पहली बार हमारे चैनल को विजिट कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना आप किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है notice subject reference of 752 vacancies of sub inspector in Jammu and Kashmir police. साफ साफ मेंशन किया गया है, सब्जेक्ट में लिखा गया है कि 752 वैकेंसी जो सब इंस्पेक्टर की है वो जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने रेफर की है। और रेफर किसको की गई है? रेफर ये J and K service selection board को की गई है। नॉन गजेटेड वैकेंसीज हैं तो JKSSB को ही रेफर होने वाली हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि 752 वैकेंसीज सब इंस्पेक्टर की, जिनका पे स्केल यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, लेवल 6 की पे स्केल रहने वाली है। 35,700 से लेके 1,13,100 इनकी सैलरी रहने वाली है। एज पर न्यू रिजर्वेशन यहाँ पर कैटेगरी वाइज पोस्टों का ब्रेकआउट भी दिया गया है। ओपन मेरिट के लिए सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज 267, एससी के लिए 53, ST 1 और ST 2, ST category को 2 कैटेगरीज में बांटा गया है। आपको मालूम होगा इनकी टोटल 20% रिजर्वेशन रहने वाली है। तो ST 1 के लिए 10% और साथ में ST 2 के लिए 10%। तो ST 1 के लिए 67, ST 2 के लिए 67, RBA के लिए 67, EWS के लिए 67, OBC के लिए 54, LAC IB के लिए 27 और टोटल 669 सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज हैं। आपको मालूम होगा प्रीवियसली 800 प्लस वैकेंसीज फिल की गई हैं जो सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज थी। तो उसका सिलेक्शन प्रोसीजर पहले उसका रिटन लिया गया, उसके बाद उसका फिजिकल लिया गया और फिजिकल के लिए one is to four ratio के थ्रू फिजिकल के लिए स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया था। इसी तरह जो नेक्स्ट वैकेंसी है वो है sub inspector telecommunication. Open merit के लिए यहाँ पर 34 वैकेंसीज, एससी के लिए 7, ST 1 के लिए 8, ST 2 के लिए 8, RBA के लिए 8, EWS के लिए 8, OBC के लिए 7, LAC IB के लिए 3 और टोटल 83। टोटल अगर हम वैकेंसीज की बात करेंगे वो है 752 अलग अलग वैकेंसीज सब इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर टेलीकम्युनिकेशन की। इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जारी की गई है, इसमें साफ साफ मेंशन किया गया है कि वुमेन्स के लिए 15% रिजर्वेशन रहने वाली है और साथ में जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए 6% रिजर्वेशन रहने वाला है।
ये आप यहाँ पर चेक कर सकते हो कि ये न्यू रिजर्वेशन है as per new reservation rules. आपको मालूम होगा कि न्यू रिजर्वेशन रूल्स में कुछ कैटेगरीज ऐड भी की गई, जैसे कि एसटी की दो कैटेगरीज बनाई गई और उसमें टेन टेन परसेंट रिजर्वेशन रखी गई। इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हो एज पर न्यू रिजर्वेशन यहाँ पर पोस्टों का ब्रेकआउट किया गया है। ये था कि किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसीज हैं और साथ में इनका पे स्केल क्या है। अब अगर हम बात करेंगे बाकी डिटेल्स कि एज लिमिट क्या रहने वाली है कैटेगरी वाइज, साथ में इसका फिजिकल डिटेल्स के बारे में हम इलाबरेट करेंगे, यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे। तो इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी रहने वाली है, 752 वैकेंसीज हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर हम बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, a candidate must hold the bachelor's degree of a recognised university. अगर आपने ग्रेजुएशन की है किसी भी स्ट्रीम से तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसी तरह अगर हम बात करेंगे एज की, यहाँ पर आप देख सकते हो मिनिमम एज 18 रहने वाली है और मैक्सिमम एज 28 इयर्स। साथ में यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी मिलने वाली है। अगर आप इन सर्विस कैंडिडेट हो तो आपको 30 इयर्स की एज रिलैक्सेशन मिलने वाली है, मतलब टोटल आपकी अपर एज लिमिट रहने वाली है 30 इयर्स। तो दो साल की आपको एज रिलैक्सेशन मिलने वाली है in case of ex serviceman, in service police personnel. ये आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। फिजिकल स्टैंडर्ड क्या रहने वाला है इसके लिए, मेल्स के लिए height 5 feet 6 inch minimum, chest girth 32 and expanded chest girth 33.5 expanded. Females के लिए हाइट 5 फीट 2 इंच मिनिमम रहने वाली है। इसी तरह आप यहाँ पर देख सकते हो, अगर आप गोरखा कम्युनिटी से बिलोंग करते हो तो आपको मिनिमम हाइट यहाँ पर रिलैक्सेबल रहने वाली है 2 इंच की। इसी तरह इसके लिए फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट भी रहता है। मेल के लिए लॉन्ग रेस 1600 मीटर साढ़े छः मिनट में ये आपको कवर करने हैं। Pushups total 20, one cycle up and down count किया जाएगा एक ही। बहुत सारे कैंडिडेट्स को ये कंफ्यूजन रहता है कि टोटल हमें फिर 10 ही करने हैं, नहीं, टोटल आपको 20 करने हैं, अप एंड डाउन काउंट किया जाएगा 1। इसी तरह फीमेल्स के लिए लॉन्ग रेस 1000 मीटर्स साढ़े छः मिनट में कवर करने हैं और शॉर्ट पुट 4 के जी साढ़े चौदह फीट 3 अटम्प्ट्स में कवर करना है। ये आप यहाँ पर देख सकते हो, जो प्रीवियसली 800 पोस्टें फिल किए गए हैं ये उन्हीं की नोटिफिकेशन है, उसमें साफ साफ मेंशन किया गया है कि क्या आपका फिजिकल रहने वाला है। इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ स्पेशल प्रोविजंस के लिए रिलैक्सेशन भी मिलने वाली है फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट में। For male candidates age up to 30 years long race 1600 metre साढ़े छः मिनट में और पुशअप्स 20, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। Age above 30 to 40 years long race 1600 metre साढ़े सात मिनट में और पुशअप 16 ही टोटल करने हैं, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। एज अबव 40 ईयर्स जो भी होगा उसके लिए अलग अलग यहाँ पर दिया गया है। इसी तरह फीमेल कैंडिडेट्स के लिए भी ये आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। सिलेबस इन पोस्टों का ऑलरेडी जो प्रीवियस सिलेबस था सेम वही रहने वाला है, उसी के अराउंड 90% सिलेबस वही रहता है।
अगर आपको उसके रिगार्डिंग भी वीडियो चाहिए तो हम डिटेल में आपके साथ सिलेबस भी डिस्कस करेंगे, साथ में इसका पेपर पैटर्न वो भी डिस्कस करेंगे। ये थी फुल अपडेट इन पोस्टों के रिगार्डिंग। ये आपके लिए एक गुड अपॉर्चुनिटी रहने वाली है, आप इनके लिए अभी प्रिपरेशन कर सकते हो। 752 वैकेंसीज आने वाली हैं, डिफरेंट कैटेगरीज के लिए वैकेंसीज हैं as per new reservation rule. जो न्यू रिजर्वेशन रूल्स फ्रेम किए गए हैं वही अब एप्लीकेबल होने वाले हैं और आपकी रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन अगस्त मंथ तक दिखने को मिलेगी। ये एक अपडेट थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह के अपडेट्स पाने के लिए चैनल पर बने रहें। मिलते हैं अपने ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक। और साथ में अगर आपने Whatsapp Channel Join नहीं किया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है।